नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Uttarakhand gk mcqs, और इस सीरीज़ का आज हमारा ये अड़सठवां भाग यहाँ पर हम देखेंगे। आज की इस वीडियो में भी हम उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में बात करेंगे। ना सिर्फ इनके आंसर्स को देखेंगे, इनसे जुड़े हुए जितने भी आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट हैं, उनको भी हम यहीं पे कवर करेंगे, जिससे आपका साथ में रिवीजन भी हो जाए और आपकी प्रैक्टिस भी यहाँ पर हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक इस सीरीज के जो प्रीवियस पार्ट हैं उनको नहीं देखा, आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं और वीडियो के एंड पे अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका कितना स्कोर यहाँ पे रहा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा आज का, मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? देखिए, मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में होती है, आपको याद रखना है। Option C is the right answer. Next है हमारा, किस धाम को देश का पहला आध्यात्मिक इको जोन बनाया जाएगा? देश का पहला आध्यात्मिक इको जोन जागेश्वर धाम को बनाया जाएगा। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। जागेश्वर धाम को लेकर कई सारे प्रश्न पेपर में पूछे जाते हैं। जागेश्वर धाम आपके अल्मोड़ा में है, ठीक है। कौन सी नदी के तट पर है? तो जटागंगा के तट पर है। उत्तराखंड का पांचवा धाम जागेश्वर धाम को कहा जाता है और किस भगवान से संबंधित है? तो शिवजी से ये संबंधित है, पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये सारी बातें जागेश्वर धाम को लेकर आपको याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट है दो बातें, एक यह जटा गंगा नदी के तट पर है और दूसरा इसे उत्तराखंड का पांचवा धाम कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा, शत्रुताल किस जनपद में स्थित है? देखिए, जो शत्रुताल है ये आपके टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। ताल को लेकर, झीलों को लेकर लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो शत्रुताल इंपॉर्टेंट है, टिहरी गढ़वाल में ये स्थित है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, हितैषी पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता था? देखिए, हितैषी पत्रिका इंपॉर्टेंट पत्रिका है, ये आपके लैंसडाउन से आती थी, ठीक है। और पत्र पत्रिकाओं को लेकर लगातार पेपर में क्वेश्चन आते रहते हैं, तो आपको इसकी पूरी डिटेल पता होनी चाहिए। जो हितैषी पत्रिका था ये आपकी उन्नीस सौ पैंतीस में शुरू हुई, लैंसडाउन से आती थी और किसके द्वारा इसको प्रकाशित किया गया तो उनका नाम था पीताम्बर दत्त पसबोला, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, किसने प्रकाशित किया? पीताम्बर दत्त पसबोला। कहां से किया? लैंसडाउन से। कब किया? उन्नीस सौ पैंतीस में। और पत्रिका का नाम क्या है? हितैषी पत्रिका। चलिए नेक्स्ट है हमारा टिहरी किसान कल्याण बैंक की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए टिहरी के अंदर किसान कल्याण बैंक, इसकी स्थापना किसने करी? इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन बी कीर्ति शाह ने। कीर्ति शाह ने टिहरी में किसान कल्याण बैंक की स्थापना करी थी। कीर्ति शाह से आपके जो अदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उनको भी यहीं पर देख लेते हैं। आपका कीर्ति शाह से प्रश्न बनता है पहला कि टिहरी घंटाघर का निर्माण किस पंवार शासक ने करवाया था? टिहरी घंटाघर आपका अठारह सौ सत्तानवे में बना था और इसका निर्माण कीर्ति शाह ने ही करवाया था, ठीक है। एक और चीज आपको कीर्ति शाह से याद रखनी है कि इन्हीं के शासनकाल में स्वामी रामतीर्थ ये टिहरी में आते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ दो में स्वामी रामतीर्थ टिहरी में आते हैं। किसके शासनकाल में? कीर्ति शाह के शासनकाल में। यहां से स्वामी रामतीर्थ को धर्म संसद में भाग लेने के लिए कीर्ति शाह कहाँ भेजते हैं? जापान भेजते हैं। तो प्रश्न बन सकता है कौन भेजता है, कहाँ भेजता है, ठीक है। एक और चीज आपको याद रखनी है, जब स्वामी रामतीर्थ टिहरी में आते हैं तो कीर्ति शाह उनके लिए एक भवन का निर्माण करवाते हैं टिहरी में। उस भवन को क्या कहा जाता है? तो गोल कोठी उसे कहा जाता है। प्रश्न बन सकता है गोल कोठी का संबंध किससे है? स्वामी रामतीर्थ से है। किसने निर्माण करवाया? कीर्ति शाह ने। लास्ट पॉइंट जो आपको स्वामी रामतीर्थ से पूछा जाता है कि उन्होंने किस वर्ष जो भिलंगना नदी है उसमें समाधि ली थी, तो वो उन्होंने ली उन्नीस सौ छह में, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। एक और चीज कीर्ति शाह से आखिरी प्रश्न जो आपका बन सकता है कि जो उस समय भारत का वॉइसराय था लैंसडॉन, लैंसडॉन ने किस पंवार शासक की तारीफ करी थी? तो कीर्ति शाह की तारीफ करी थी, ठीक है। लैंसडॉन ने किसी सभा में जो अन्य भारतीय राजा थे उनको कहा था कि आप कीर्ति शाह को अपना आदर्श बनाएं, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, अगर आप पूरे पंवार वंश के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो ऑलरेडी एक मास्टर वीडियो बना है, आप उसे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सारे जो साठ राजा हैं पंवार वंश के आपको वहां पर मिल जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा मांझी वन फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? देखिए मांझी वन फूलों की घाटी ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। जो हमारी विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी है वो चमोली में है और मांझी वन फूलों की घाटी ये उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा बालेश्वर मंदिर को राष्ट्रीय धरोहर कब घोषित किया गया था? बालेश्वर मंदिर को राष्ट्रीय धरोहर उन्नीस सौ बावन में घोषित किया गया। इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, पेपर में पूछा जा सकता है। ऐसे फैक्ट वाले क्वेश्चन आपके डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं जिसमें आपके या तो वर्ष होते हैं या तिथि आपको पूछी जाती है।
नेक्स्ट है हमारा चांगथांग ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? चांगथांग ग्लेशियर ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चांगथांग ग्लेशियर कहाँ है? उत्तरकाशी में। नेक्स्ट है हमारा राज्य की पहली बांस मंडी कहाँ बनाई जाएगी? तो राज्य की पहली बांस मंडी ये आपके हल्द्वानी में बनाई जाएगी। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है, आपको याद रखना है। उत्तराखंड की पहली बांस मंडी कहाँ स्थापित होगी? हल्द्वानी में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अंबरधरा इको पार्क कहाँ स्थित है? तो अंबरधरा इको पार्क आपके टिहरी गढ़वाल में स्थित है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा, आपको याद रखना है, ठीक है। और अंबर चरखा केंद्र पूछेगा तो वो आपका मसूरी में स्थित है। दोनों अलग-अलग हैं, आपको दोनों को मिक्स नहीं करना है। अंबरधरा इको पार्क टिहरी गढ़वाल, अंबर चरखा केंद्र जिसकी स्थापना तारा प्रकाश जी ने करी थी तो वो आपके मसूरी में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा थारू जनजाति में फसल रक्षा की देवी को क्या कहा जाता है? तो थारू जनजाति में फसल रक्षा की देवी माना जाता है जगमतिया देवी को। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, सीधा पूछ लेगा कि थारू जनजाति में फसलों की रक्षक किसे माना जाता है, तो जगमतिया देवी को माना जाता है। इसके अलावा थारू जनजाति में बागेश्वरी देवी को शिकार की देवी के रूप में पूजा जाता है और शीतला देवी को चेचक की बीमारी दूर करने के लिए पूजा जाता है। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है इस फैक्ट के साथ। चलिए नेक्स्ट है हमारा किस जनजाति में पुरुषों को भोजनालय में जाने का अधिकार नहीं है? तो कौन सी जनजाति में पुरुषों को भोजनालय में जाने का अधिकार नहीं है? सही आंसर है ऑप्शन डी थारू जनजाति में ही, ठीक है। थारू जनजाति में पुरुषों को अधिकार नहीं है कि वो किचन में जाएं, भोजनालय में जाएं। नेक्स्ट है गन्ना विकास संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए गन्ना विकास संस्थान ये आपके काशीपुर में स्थित है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। अब यहां पर आपको एक फैक्ट याद रखना है, अगर गन्ना विकास संस्थान पूछा तो आप काशीपुर बताएंगे और अगर गन्ना अनुसंधान संस्थान पूछा तो आप बताएंगे रुड़की में, ठीक है। तो दोनों बातें आपको याद रखनी है। गन्ना विकास संस्थान ऋषि आपका काशीपुर और गन्ना अनुसंधान संस्थान ये आपके रुड़की में है। तो दोनों आपको कंफ्यूज के लिए आपको ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, आपको दोनों संस्थान याद रखने हैं। विकास पूछेगा काशीपुर, अनुसंधान पूछेगा तो फिर आप बताएंगे ऋषि यहाँ पे, ठीक है, रुड़की में, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है हमारा दुष्चक्र में सृष्टा किसकी रचना है? देखिए दुष्चक्र में सृष्टा ये रचना है वीरेंद्र डंगवाल जी की। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। इस रचना के अलावा वीरेंद्र डंगवाल की एक और रचना आपको याद रखनी है, पेपर में पूछी जा सकती है। रचना का नाम है इसी दुनिया में। तो पूछा जाएगा इसी दुनिया में किसकी रचना है? वीरेंद्र डंगवाल की। एक और बात आपको याद रखना है ये कि ये रचना तो आपको याद रखनी ही है, सीधा पूछी जा सकती है दुष्चक्र में सृष्टा किसकी है, आप बताएंगे वीरेंद्र डंगवाल। एक और प्रश्न इसी क्वेश्चन से रिलेटेड आपको याद रखना है कि इसी रचना के लिए वर्ष 2004 में वीरेंद्र डंगवाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। तो किस रचना के लिए मिला? दुष्चक्र में सृष्टा किस वर्ष मिला? 2004 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हमारा प्रतिवर्ष गुरु माणिकनाथ यात्रा का आयोजन किस जनपद में होता है? तो जो आपकी गुरु माणिकनाथ यात्रा है हर साल आयोजित होती है कहाँ? टिहरी गढ़वाल में। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारा मुर्खी आभूषण को किस अंग में पहना जाता है? मुर्खी आभूषण जिसे हम बुजनी भी कहते हैं, ठीक है, तो बुजनी आभूषण या मुर्खी आभूषण आपके कानों में पहना जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। कान में पहने जाने वाले अन्य प्रमुख आभूषणों की अगर मैं बात करता हूं तो एक आता है आपका मुरखली, ये भी कान में पहना जाता है। इसके अलावा एक आता है तुगियल, ये भी कान में पहना जाता है। तो कान के ये आभूषण हैं, आभूषण पेपर में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा देहरादून में राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो यहां पर भी आपके दो क्वेश्चन बने। पहला, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान कहाँ है? तो ये देहरादून में है और इसकी स्थापना कब की गई? तो 1943 में इसे स्थापित किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हमारा राज्य में गांधी मंदिर कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में गांधी मंदिर आपका नैनीताल जनपद में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, आपको याद रखना है। सीधा प्रश्न बनेगा राज्य में किस जनपद में गांधी जी का मंदिर है, गांधी मंदिर है, तो आपके नैनीताल में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा बैजनाथ में उत्तराखंड की प्रथम कृत्रिम झील कब बनाई गई थी? देखिए उत्तराखंड की पहली कृत्रिम झील कहाँ है? आपके बैजनाथ झील है, ठीक है। और इसका निर्माण कब किया गया? तो 2016 में इसका निर्माण किया गया। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, आपको याद रखना है। उत्तराखंड की पहली कृत्रिम झील कहाँ है? बैजनाथ, और कब बनी? 2016 में बनी थी, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट है हमारा और आज का अंतिम प्रश्न है, अल्मोड़ा में रामकृष्ण कुटीर की स्थापना किसने करी थी? अल्मोड़ा के अंदर रामकृष्ण कुटीर की स्थापना स्वामी तुरीयानंद के द्वारा 1916 में की गई थी। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, पेपर में बन सकता है। रामकृष्ण कुटीर कहाँ है? अल्मोड़ा में है। किसने स्थापित किया? स्वामी तुरीयानंद के द्वारा 1916 में इसे स्थापित किया गया था। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा Uttarakhand gk MCQ सीरीज का। आज हमने पार्ट 68 यहाँ पर कवर किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही जो आपके उत्तराखंड के आने वाले जो एग्ज़ाम हैं, काफ़ी सारे एग्ज़ाम आपके होने हैं, सारे एग्ज़ाम लगभग साथ में होंगे आपके। चुनाव के बाद कभी भी आपकी डेट्स आ जाएंगी एग्ज़ाम की, तो आपको अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करना है। और अगर आप उत्तराखंड की जो बुक वाइज कवर करना चाहते हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके कवर कर सकते हैं। हम परीक्षा वाणी को कवर कर चुके हैं चैप्टर वाइज पूरा। हमने अजय रावत जी की जो किताब है उसको पूरा कवर किया है। पहले हमने एक फैक्ट बेस पूरा कवर किया, उसके बाद एक क्रैश कोर्स में भी हमने अजय रावत जी की बुक को कवर किया है। इसके अलावा जो राजेंद्र बलूदी जी की किताब आती है उस किताब को भी हम कवर कर चुके हैं। तो तीन महत्वपूर्ण किताबें उत्तराखंड के एग्जाम के लिए जहां से आपके प्रश्न बनते हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आपकी बेसिक किताबें हैं तीनों, परीक्षावाणी, अजय रावत और राजेंद्र बलूदी। आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाके उनको आप वॉच कर सकते हैं। साथ ही जो अदर वीडियोस हैं उत्तराखंड से रिलेटेड, आप उनको भी जाके देख सकते हैं। आपका अच्छे से पूरा Uttarakhand gk कवर हो जाएगा। साथ ही जीके को कवर करने के लिए भी आप प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और अपना स्कोर भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you friends.